तो इस वीडियो में हम समझने वाले Dobereiner's कौन थे, उनके थ्रेड्स क्या थे, उनके कुछ एग्जाम्पल्स हम देखेंगे और फिर उसके ड्रॉबैक्स हम देखने वाले हैं। तो सबसे पहले देख लेते हैं कि Dobereiner's कौन थे। तो उनका पूरा नाम था Johann Wolfgang Dobereiner. वो एक जर्मन साइंटिस्ट थे और प्रोफेसर थे केमिस्ट्री एंड फार्मेसी के यूनिवर्सिटी ऑफ जीना में। तो उनका जन्म हुआ था 1780 में और मृत्यु हुई थी 1849 में। तो अब देख लेते हैं Dobereiner triads को। तो ट्रेड्स क्या होते हैं? ग्रुप ऑफ थ्री एलिमेंट्स को हम कहते हैं थ्रेड्स। तो उन्होंने ऐसे ग्रुप बनाए थे जो कि सिमिलर प्रॉपर्टीज़ दिखाते थे। अगर हम फर्स्ट और थर्ड एलिमेंट के atomic masses को ऐड करें और उसका एवरेज निकालें तो हमें अप्रोक्सीमेट वैल्यू मिलती थी मिडिल एलिमेंट की atomic masses की। यही कहता है Dobereiner triads. तो यहाँ पे आप कुछ थ्रेड्स देख सकते हो, यानी ग्रुप ऑफ थ्री एलिमेंट्स, जिसमें पहला लिथियम, सोडियम और पोटेशियम है, उसके बाद कैल्शियम, स्ट्रोंटियम और बैरियम है, उसके बाद क्लोरीन, ब्रोमीन और आयोडीन है, और बाकी के थ्रेड्स आप देख सकते हो। अब एग्जाम्पल देखते हैं। तो सबसे पहला एग्जाम्पल है लिथियम, पोटेशियम और सोडियम का। अगर हम लिथियम और पोटेशियम के atomic masses को ऐड करें और उसका एवरेज निकालें तो हमें मिलता है 22.95, जो कि अप्रोक्सीमेट है सोडियम के atomic masses का, सोडियम के atomic mass का जो कि है 23। अब दूसरा एग्जाम्पल देखते हैं, कैल्शियम और बैरियम, इन दोनों के atomic masses को हम ऐड करें और उसके अप्रोक्सीमेट निकालें तो हमें मिलता है 88.7, जो कि अप्रोक्सीमेट है स्ट्रोंटियम के atomic mass से, वो कितना है 88.6। तो अब इसके ड्रॉबैक्स देखते हैं। तो Dobereiner's ने कुछ थोड़े से ही ट्रेड्स को पहचाना था, यानी ग्रुप ऑफ थ्री एलिमेंट्स को पहचाना था, और सारे ट्रेड्स Dobereiner's के रूल को फॉलो नहीं कर रहे थे। ये ड्रॉबैक्स हैं। तो दोस्तों ये था छोटा सा वीडियो Dobereiner's triads के ऊपर। अगर आपको वीडियो पसंद आते तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बीच में जो लोगो दिख रहा है उसे दबाकर। नीचे डिस्क्रिप्शन में Instagram की लिंक है, जाके फॉलो कीजिएगा और ये दोनों वीडियो भी देखना ना भूलिएगा। धन्यवाद दोस्तों।